कुछ में पंकच कुमार करम विद्यामंदिर सिक्षन संस्तान के ओर से ओनलाइन क्लास में आपका फिर से स्वागत करता हूं आज हम अपने इस वीडियो में कक्षा आठ विज्यान चैप्टर नमबर डू सुक्षम जीयों मित्र एउन सत्रों के बारे में अध्यन करेंगे सुक्षम जीयुप परबनुष्यों के अत्रिक जनतुओं में भी विभीन प्रकार के रोगों को उत्वन करते हैं? क्या सुक्षम जीव पादपो में भी विविन प्रकार के रोगों उत्पन करते हैं क्या सुक्षम जीव हमारे भोजन में भी विसेले पदार्तों को उत्पन कर देते हैं जिसके कारण भोजन विसेला या रोग्रेस्थ हो जाता है चलो तो आज हम इनकी जानकारी अपनी इस व अब हम जानकारी प्राप्त करते हैं कि कौन कौन से सुक्षम जीव होते हैं जो जन्तों में विभिन प्रकार के रोगों को उत्पन करते हैं चलो तो शो इसकी जानकारी प्राप्त करते हैं सबसे पहले BACILNS ANTHRESIS ये एक जिवानों है जो की सामाने रूप से पस्वों में रोग को उत्वन करता है अब कौन से रोग को उत्वन करता है और वो रोग की क्या विसेशता होती है चलो इसके बारे में देख लेते हैं बेसिलस एंथ्रेक्स नामक जिवानों द्वारा मवेशियों में पसु वरगाते हैं मवेशियों में एंथ्रेक्स रोग को उत्वन किया जाता है एंथ्रेक्स रोग एक ऐसा रोग है यदि यह पसु में हो जाता है और यसके संप्रक में कोई स्वस्थ मनुस्ये आ जाता है तो यह रोग मवेशियों से स्वस्त मनुष्ये में भी संचरित हो जाता है आप भी नोट कर लीजिए बेसीलस एंत्रेक्स नामक जीवानों द्वारा मवेशियों में एंत्रेक्स रोग को उत्पन किया जाता है यह रोग ग्रेशित पसू से मानव में भी संचरित हो जाता है जदी कोई पसू इस रोग से ग्रेशित है तो यह रोग उस पसू से मानव में भी आसानी से आ जाता है इस कारण हम बता सकते हैं कि सुक्ष्म जीव पामनुस्यों के अत्रेक्त पादपों जन्तवों एवं भोजन को भी अपनी लपिचपेट में ले लेता है तो अब नंबर तीसरा जो इसका चरण पड़ते हैं वो चरण पड़ेंगे पादपों में उत्पन रोग के बारे में तीसरा चरण जो की क्या है सुक्ष्म जीव द्वारा पादपों में उत्पन रोग तो इसका जो तीसरा हानी कारक परभाव है वो क्या है सुक्ष्म जीव द्वारा पादपों में उत्पन रोग सुक्ष्म जीव पादपों में भी विभिन प्रकार के रोगों को उत्पन करते हैं वो रोग कौन-कौन से हैं चलो उनकी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं सुक्षम जीवों द्वारा पादपों में घुद्पन रोग आप भी मेरे साथ नोट करते रहिए विभिन प्रकार के सुक्षम जीव विभिन प्रकार के सुक्षम जीव पादपों में विभिन रोगों को उत्पन करते हैं पादपों में यह रोग उत्पन हो जाने के पस्चाद पादपों की व्रदी विकास रुख जाता है चलो अब कौन-कौन से रोग उत्पर करते हैं इसे हम सार्ने की सायता से आसानी से समझ लेते हैं तो आप भी इन्हें जल्दी सी नोट कर लीजिए और मेरे साथ सार्ने को बना लीजिए अब आप भी जल्दी सी सार्ने बनालिये कि पादपों में सुक्षम जीओंदवरा कौन-कौन से पादप नाम पादप में होने वाले रोका नाम पढ़ते हैं इसमें रोग होता है जो की जिवानों दौारा उत्मर्ण किया होता है इसका संच्रण वायू के द्वारा होता है नमबर दो गेहूं में जो रोग होता है वो होता है करनाल बंट जो की कवक के द्वारा होता है इसका संच्रण वायू एवं बीज द्वारा होता है उसके बाद आता है बिंडी बिंडी में जो रोग होता है वो पीत सिरा मोज एक रोग होता है जो की वाइरस द्वारा होता है इसका संच्रन कीटों के द्वारा किया जाता है तो इस परकार से सुक्षम जीव पादपों में भी विविन परकार के रोगों को उत्पन करते हैं आप भी अब जल्दी से साड़नी को बना लीजिये नीमु, रोका नाम कैंकर, रोकारक जिवानू संचरण वायू, गेहु, रोका नाम करनाल बञ्ट, रोकारक कवक, रोकारक वायरस द्वारा और इसका संचरण कीट द्वारा तो आप भी जल्दी सब साणी को बना लीजिये आप इसके बाद चलते हैं क्या सुक्षम जीओं हमारे भोजन में भी विभिन रोगों से घ्रिसित कर देते हैं क्या भोजन को विसेला बना देते हैं चलो तो इसके नेक्ष्ट टोपिक को हम अब पढ़ते हैं चोथा टोपिक है सुक्षम जीओं द्वारा भोजन को विसाक्त करना या भोजन का विसाक्तन क्या सुक्षम जीओं हमारे भोजन को दूसित करते हैं चलो इसका अब अध्यन कर लेते हैं आप भी अपनी कोपी में मेरे साथ नोट कर लीजिए विभिन प्रकार के सुक्ष्मजीव भोजन पर आकर उन्हें विसेला या विसाथ कर देते हैं विभिन प्रकार के सुक्ष्मजीव भोजन पर आकर उन्हें विसाथ या विसेला कर देते हैं जब भोजन पर सुक्ष्मजीव द्वारा विसाथ या दूसीत हैं विसाथ या दूसीत हैं विसाथ या दूसीत हैं हो जाता है तो इस दूसीत भोजन के सेवन से विभिन प्रकार के सुक्ष्मजीव भोजन पर आकर उन्हें विसेला कर देते हैं जब भोजन सुक्ष्मजीव द्वारा विसाथ या दूसीत हो जाता है तो इस दूसीत भोजन के सेवन से मनुष्य भी अनेग प्रकार के रोगों से ग्रैसित हो जाता है हमने कई बार नोट किया होगा यदि हम दूसीत भोजन का सेवन कर लेते हैं तो हमारे उल्टी सरदर्द चक्कराना आधी बिमारियां हो जाती हैं तो इस परकार हम कह सकते हैं कि सुक्षम जीओं भोजन में भी विभिन परकार के विसेले पधार्तों को स्रावित कर देते हैं जिसके कारण हमारा भोजन दूसीत हो जाता है और यदि हम इस दूसीत भोजन का उप्योग कर लेते हैं तो हम भी विभिन परकार के रोगों से ग्रसित हो जाते हैं आप जल्दी से इसे नोट कर लीजिए अब आज हमने अपनी इस वीडियो में सुक्षम जीओं दुआरा होने वाले हानी कारक प्रभाव के चारों चर्णों का अध्यन किया इसने आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे खाद्य पधारतों का प्रिष्ण किस पदार किस प्रकार शेग खाद्य-पधारतों को हम विभिन प्रकार के शुक्षम जीओं के रानी कारक परभावot को बचा सकते हैं